अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। इस सेशन में हम अपने Operational Models की सीरीज़ के आखिरी मॉडल Organizational Support Model पर बात करेंगे। अब तक जो कोर्स आपने कवर किया Social Entrepreneurship पर, उसमें बार बार एक चीज़ आई होगी और आपको बहुत क्लियर हो गया होगा कि नॉट फॉर प्रॉफिट्स या social enterprises always struggle for funding. Funding जो है वो एक इशू है। अगर ख़ास तौर पर सोशल मिशन है लेकिन एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी इतनी नहीं है या नहीं है या इतने लेवल पर नहीं है कि वो उस पर्पस को सपोर्ट कर सके, तो सोशल एंटरप्राइजेस ख़त्म हो जाते हैं, कुछ ख़ास अरसे के बाद बंद हो जाते हैं और सस्टेनेबिलिटी जो है वो एक इशू बन जाता है। उसका हल जो है वो इस मॉडल के ज़रिए से करने की कोशिश की गई है। आपकी स्क्रीन पर एक फिगर है, आप उसमें देख सकते हैं सोशल एंटरप्राइज है, मार्केट है, टारगेट पॉपुलेशन है और एक नया कंपोनेंट ऐड हुआ है, social service organisation. Social enterprise अपने आप को एक मिशन के साथ इस्टेब्लिश करती है। उस मिशन को अचीव करने के लिए मुख्तलिफ एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ करती है और या फिर मुख्तलिफ फंडिंग एवेन्यूज़ ढूंढती है, जिसमें ग्रांट्स, डोनेशंस या फिर ऑर्गेनाइजेशन की मिशन से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, फ़ी फॉर सर्विस हो सकती है या कोई और मोड जो हम पहले मॉडल्स में आ, कर चुके हैं वो हो सकता है। लेकिन बाज़ औक़ात ऑर्गेनाइजेशन अपनी सोशल सर्विस के अलावा एक बिज़नेस अलग से करती हैं जो कि एक्सटर्नल टू सोशल सर्विस या एक्सटर्नल टू मिशन होता है। सोशल एंटरप्राइज है, उसकी अपनी एक सोशल सर्विस या एक मिशन है और उसके मुताबिक वो टारगेट पॉपुलेशन को सर्विसेज दे रही है, लेकिन उसके साथ साथ फंड्स जनरेट करने के लिए वो एक बिल्कुल अलग बिजनेस शुरू करती है। ये बिज़नेस ज़रूरी नहीं है उसके मिशन से रिलेटेड हो, जैसे आ, पिछले किसी मॉडल में हमने बात की कि एजुकेशन सर्विसेज और फिर कंसल्टेंसी देना, नहीं। Organizational Support Model में ये जो नई ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है या बिज़नेस शुरू किया जाता है, उसका ताल्लुक सोशल सर्विस से या मिशन से होना ज़रूरी नहीं है। उसका मकसद रेवेन्यूज़ जनरेट करना है, उसका मकसद पैसा कमाना है जिसके ज़रिए से सोशल सर्विस को फंड किया जा सके, सोशल एंटरप्राइज को सस्टेनेबल बनाया जा सके।
इस काम के लिए सोशल एंटरप्राइज जो है वो कोई भी बिज़नेस मॉडल ले सकता है, कोई एग्जिस्टिंग बिज़नेस जो है उसको अडॉप्ट कर सकता है, उसको परचेज़ कर सकता है, कोई नया बिज़नेस शुरू कर सकता है, कोई ऐसी प्रोडक्ट जिसके बारे में उसको कुछ इल्म नहीं है, लेकिन चूँकि उसको ये पता है कि बिज़नेस करना है और उसके पास लोग हैं जो उस बिज़नेस को रन कर सकते हैं, तो वो एक नया बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। उस बिज़नेस की सस्टेनेबिलिटी जो है वो बिल्कुल मार्केट के प्रिंसिपल्स पर होती है। जैसे कोई भी बिज़नेस दुनिया में चलाया जाता है, उसमें प्रॉफिट लॉस, उसमें इन्वेस्टमेंट, उसमें पार्टनरशिप, उसमें बिज़नेस के रूल्स, सारा कुछ जो है वो वही है जो कि कमर्शियल बिज़नेस का होता है, क्योंकि ये कमर्शियल एंटिटी होती है। इस बिज़नेस को कामयाब बनाना सोशल एंटरप्राइज़ के लिए ज़रूरी है ताकि ये अपनी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन के सोशल मिशन को सपोर्ट, फैसिलिटेट और फंड कर सके, जहाँ से वो अपने टारगेट पॉपुलेशन को सर्विसेज फराहम कर सके। अगरचे जो मार्केट, जो बिज़नेस है, जो मार्केट ओरिएंटेड बिजनेस है, जो कमर्शियल बिजनेस है, जो नई ये एंटिटी बनाई है सोशल एंटरप्राइज ने, इसके भी कोई कंज्यूमर्स हैं कि ये प्रोडक्ट सेल कर रही है, वो भी टारगेट पॉपुलेशन है, लेकिन आप अपनी फिगर में नोट करें उससे एरो टारगेट पॉपुलेशन को नहीं जाता। सोशल एंटरप्राइज बिजनेस के जो क्लाइंट्स हैं उन्हें अपनी टारगेट पॉपुलेशन कंसिडर नहीं करते। सोशल एंटरप्राइज की टारगेट पॉपुलेशन वही लोग रहते हैं जिनको वो अपनी सोशल सर्विस जो कि उसके मिशन के अकॉर्डिंगली है वो देती है, वो उसकी टारगेट पॉपुलेशन कहलाती है। इसलिए सिर्फ एक एरो जो है वो सोशल सर्विस से टारगेट पॉपुलेशन तक जा रहा है, मार्केट से आगे जो उसके कंज्यूमर्स हैं वो बिल्कुल अलग हैं। इसीलिए हमने जैसे पहले बात की कि जो बिज़नेस है उसका मिशन से रिलेटेड होना या उसका ऑर्गेनाइजेशन की कॉम्पिटेंसीज, उसकी जो एक्सपर्टीज़ हैं उससे कोई ताल्लुक़ होना ज़रूरी नहीं है। इसी तरह सोशल एंटरप्राइज जो है, ऑफ कोर्स वो एक सोशल एंटरप्राइज है, वो कभी कोई ऐसा बिजनेस नहीं करेंगे जो कि सस्टेनेबिलिटी या सोशल चेंज या एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ना रखता हो। ये एक नेचुरल टेंडेंसी है आप कह सकते हैं, लेकिन ये एक एथिकल इशू भी है कि वो ऐसी कोई चीज़ नहीं करेंगे। वो ऑफ कोर्स लीगल, अप्रूव्ड और जो मार्केटेबल काम है वही करेंगे, लेकिन अगेन उसका उसके मिशन से ताल्लुक़ होना ज़रूरी नहीं है। हमने इसको कहा कि ये एक एक्सटर्नल मॉडल है जिसमें जो फंडिंग सोर्स है, जो ये ऑफस्प्रिंग ऑर्गेनाइजेशन है, जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, उसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन से उसके मिशन के हवाले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये एक फार प्रॉफिट एक्टिविटी है और प्रॉफिट जो है वो जाता है सोशल मिशन को या सोशल सर्विसेज को।
ये एक ऐसा मॉडल है जिसने नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस या सोशल एंटरप्राइजेज़ जो प्योरली सोशल मिशन के साथ इस्टेब्लिश की जाती हैं, उनके एक बड़े मसले को हल करने की कोशिश की है, यानी उनके रेवेन्यूज़ और उनकी फंडिंग। ऑर्गेनाइजेशन जो सारा वक्त इस फ़िक्र में बाज़ औक़ात अपनी सर्विसेज की क्वालिटी और अपने मिशन को भी कॉम्प्रोमाइज़ करती हैं कि नेक्स्ट फंडिंग कहाँ से आएगी, वो ऑर्गेनाइजेशंस इस मॉडल को अडॉप्ट करते हुए एक नई ऑर्गेनाइजेशन, एक बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन बनाकर अपने फंडिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती हैं और एक सस्टेनेबिलिटी की तरफ सोशल सर्विसेज की टर्म्स में जा सकती हैं। Thank you.